नमस्कार, मैं हो ससी, आए जर्खन की टोप 25 पर मुख खबर जानते हैं यह कृतिम बवंडर है, मुखे मंत्री ने पत्रकारों से बात करते हुए कहा, आप आयोगता के मुद्दे, चुनाव, आयोग और राजेपाल का जिक्र कर रहे हैं इस पर मैं काना चाहता हूँ कि यह भारत में पहली ऐसी घटना है जिसमें सीएम, चुनाव, आयोग और राजेपाल के दरवाजे पर जाते हैं और हाथ जोड़कर पूछते हैं कि उनकी सजा क्या होनी चाहिए सीएम तो खुद पूछ रहे हैं कि उनकी सजा के बारे में उन्हें बताये जाए जार्खन के सीएम हेमान सुरे ने कहा है कि यह महौल हमारे द्वारा नहीं बनाया गया है यह हमारे परतिद्वांदियों द्वारा बनाया गया है क्या आपने कभी किसी अपराधी को सजा किमांग करते देखा अगर मैं अपराधी हूँ तो मुझे सजा दी जाए उन्होंने कहा है कि या हमारे विरोधियो दोरा सड़यंत रचने का काम किया जा रहा है जार्खन के सियम हेमान सुरे ने कहा है कि अगर मैं मुझरिम हूँ तो हमें सजा सुना दी जाए अगर मैं गुनागार हूँ और इतने दिनों तक सजा नहीं सुना जा रही है तो मैं इस पद पर किस हैसियत से बैठा हूँ इसका जबाब उनको देना है जार्खन में मौसम का मिजाज एक बार फिर बदल सकता है दरसल मौसम भी भाग की माने तो राज में अगले पांच दिनों तक हलके से मद दरजे की बारिस के आसार नजर आ रहे है रिपोर्ट के अनुसार 15 अक्टूबर से 21 अक्टूबर तक राजे के दक्षनी तथा मद भागों में बारिस हो सकती है इस दरान कुछ इलाकों में गरजन के साथ बजरपात की भी संभवना जताई गई है हलाकि तापमान में बहुत अधिक बदलाओ देखने को नहीं मिलेगा बता दे पिछले 24 गंटे में राजे में हलके से मद दरजा के बारिस भी हुई है सबसे अधिक वर्था रांची के खलारी में 69 मिलिमीटर दरज की गई है सरकार सीविर लगा कर राजे के नीजी कमपनियों में देगी नवकरी जारखन के अंदर जीतनी भी कमपनिया है उनमें 25 पर अथानियों लोगों को नवकरी देने की त्यारी की जा रही है कम्पनियों में ही सीवीर लगा कर आस्थानी लोगों को नवक्री दिलाई जाएगी बनोत पादन के लिए बायार तयार किया जा रहा है MSP भी तय किया जा रहा है यह बाते सीम हेमन सुरे ने गोहिल के रामे सुक्रवार को कही यहां मंत्री जोभा मांजी के दिवंगत पती देवेंद्र मांजी की सदाजली सभा और आपकी योजना आपकी सरकार आपके दौर कायकरा में सामिल होने पहुचे थे मुक्ष मंत्री ने कहा है कि जारकन देश के सबसे पीछे राजियों में सामिल है या इस राजी का दिरुभागे है राजी के लोगों को अपने पैर पर खड़ा होना होगा लोगों को पलाइन करने की ज़रूरत नहीं है दूसरे राजे में जाकर बरतन माजने से बचने के लिए हम परदेश में ही काम दे रहे हैं दिपावली छट वगुरू परव पर दो घंटे कर सकेंगे अतिस बाजी दो वर्ष तक कोविड-19 सेंकरावन के कारण दिपावली छट परव और नौव वरस पर अतिस बाजी कम होई थी इस बार अतिस बाजी अधिक होने की संभाना को देखते हुए जायकन राज परदूसर नियंत्रन बोड ने महतपूर ने देश जारी किया है बता दे इस वर्ष दिपावली छट वगुरू पर पर दो घंटे रात आट से लेकर दस बजे वही क्रिसमस और नौव रस के दीन मधे रातरी 11 बज कर 55 मिनट से 12 बज कर 30 मिनट तक मत्र 35 मिनट ही पटाके पोर चकेंग वायू गुनवाता अस्तर की सीमा 125 डेशिवल से कम होगी। नहीं नहीं लेते हुए इसके कारकरम ताय कर दिये गा है। इसके तहत राजेबर के प्रात्मिक सिक्षक अपने मांगों को लेकर 19 नौमबर को रांची में सीम आवास का घिराव करेंगे। गया यह बिसफोटक नकसली करवाई के लिए छीपाक रखे गए थे। बतादे जहरकंड की गढ़वा पुलीस, कोबरा बटालियान एम सीर्पी ने चर्च अभियान के दौरान इस बिसफोटक समागरी को बरामत किया है। जिस इलाके से यह समगरी बरामत की गई है, वह भंडरिया थना चेतर में आता है। सराब कारोबारी MRP से ज़्यादा पैसा वसुले तो करे सिकाया। साथ कई और जीले के दुकंदारों के खिलाब करवाई की गई है। सिकायत मिलेंगी तो सरकार उस पर जरूर करवाई करेगी। जगरनात महतों ने कहा है कि उत्पाद नेती पर विपक्स शिर्फ आरोप लगा रहा है। अगर उसके आरोपों में दम है तो वह उसे साबित करके दिखा है। वह जगरनात महतों ने उन्हें 32 के खत्यान पर भी बड़ी बात कही है। अपने ही पार्टी जार्खन मुक्ति मोर्चा कवरिष्ट नेता। लोभिन हेम्रम को नसीहत दिया कि ऐसे लोगों को अपने ब्यान पर कायम रहना चाहिए। जार्खन में डेंगू फैलने से रोकने के लिए विभाग अलर्ट। भोनेश परता अपने सब उपायकतों को इसकी रोक्तायम को लेकर आवस्यक दिसा निदेश दिये हैं। विभाग द्वाराजार निदेश के मुताबिक अभ्यान चलाकर डेंगू चिक्रंगुनिया के फैलने से रोकने के लिए परचार परसार किया जाएगा। साथ ही जन समुदाय को घर के आसपास जल जमाऊ नहीं करने के लिए प्रेडित किया जाएगा। वही निजी अस्पताल अमें डेंगू के संभावित रोग्यों की सुची राज मुख्याले को हर मा भेजने का निदेश दिया गया है। साथ ही रिम्स राची, धनबाज जम सेथपूर और सौधर असपताल राची, चाईबासा और साहिव गंज को सेंटिनल सर्विस लाइन असपताल के रूप में चिनित किया गया है। यहाँ डेंगू, चिकन गुनिया से पिडित, रोग्यों की जाच और इलाच की पूरी बेवस्ता है। कार पिडितो, अपराधियों के डर से घर छोड़ते लोगों का दुख दर्द दूर करते। दीपक परकास ने कहा कि मुख्यमंत्री अपनी कम्या चीपाने के लिए जानता कि गावधी कमाई के पैसे को सरकार आपके द्वार काकरा में बरबात कर रहे हैं। उन्होंने कहा है कि राज सरकार की नकामियों का पुलिंदा इतना मोटा हो गया है कि वे बताते बताते ठक जाएंगे। बता दे मुख्यमंत्री की पिरस्वारता पर उन्होंने कहा कि नयालाय कानून से नहीं डरने की बात करने वाले मुख्यमंत्री के लिए भरष्टर चार कोई बड़ी चीजी नहीं है। उन्होंने कहा है कि उन्हें केंद्र सरकार पर आरोप लगाने के पहले सुचना चाहिए कि आखिक राज सरकार की नकामियों के कारण केंद्र की योईनाय कैसे धरातल पर नहीं उतर रही रांची में धर्वांतरन का खेल 6 माईला हिरासत में जारखन की राज़ानी रांची में धर्वांतरन का खेल चल रहा है गरीब और दबे कुछले लोगों को परलोभन दे कर उनका धर्म परिवतन कराया जा रहा है इस मामले में अथानियों लोगों ने हिंदू संगटनों की म कुडमी को आधिवासी का दर्जा पर राय नितिक मुख्ष मंत्री हमां सुर्ण ने कुडमी समुदाय को आधिवासी का दर्जा देने को लेकर हाल के दिनों में हुए आंदोलन पर कहा है कि इस पर कहीं न कहीं राय निति रोटी सेकने का पर्यास हो रहा है आरक्षन का दारा बढ़ाने समधी निनाय को लेकर समयधानिक बाध्यता समधी सवाल पर उन्हों ने कहा कि SD, SC और OBC का आरक्षन जार्खन सरकार ने बढ़ाया है जार्खन सरकार किसी को और सुरक्षा नहीं होने देगी जिस वर्ग को जो अधिकार मिलना चाहिए उसे दिया जाएगा इस पर काम चल रहा है जार्खन सरकार इसका अधार बताएगी मुख्य मंत्री हमान सुरेन ने कहा है कि पहले की सरकारों में सरकार के निनायों को लेकर विदायकों और मंत्रियों का घेरा होता था सीएम आवास का घेरा होता था अब घेराव धनेवाद देने के लिए होता है 1932 खतियान पर घबराने की जरूरत नहीं मुख्य मंत्री हमान सुरेन ने सनीवर को चुनाव आयोग से आयमान तब्या पर राजभवन की चुपी 1932 के खतियान के अधार परस्थानिय निती अरक्षन की जटिलताओ सुखाज समेथ कैबिनेट में फिर बदल से समधी सवालों पर खुल कर बात चित की मुख्य मंत्री हमान सुरेन ने कहा है कि किसी को 1932 के खतियान को लेकर घबराने के जरूरत नहीं है जर्खन में जो लोग 1932 के बाद से रह रहे हैं या जो बाद में आये हैं सरकार सबके अधिकारों का ध्यान रखेगी जर्खन के अधिवासियों और मुलवासियों के अधिकारों को सुरक्षित रखते हुए हर बर को अधिकार मिलेगा इस पर किसी परकार के सवाल की गुंजाइस नहीं छोड़ी जाएगी यह भी कहा है कि पहले 1932 के नाम पर कितना खुन खराब हुआ इस बार जब हमने निनाय किया तो लोगों ने होली दिपाली मनाई धोलना गारे बजा कर स्वागत किया गया सुखाय पर फैसला 10-15 दिनों में लेगी जारखन सरकार हमन्त सुरेन ने कहा है कि सुखाय गोसित करने का केंद्र का पैमाना है धान अगर घांस के रूप में तबदील हो जाए तो फैसला लेना चाहिए करीब साड़े 4,000 पैंचायतों में कुछ को छोड़ दे तो पूरे राजे में सुखार है 10-15 दिनों में निर्नाई करेंगे केंद्र से बड़ा पैकेज मांगेंगे राज की पैंचायतों को ससक्त बनाएंगे बहुत जल्द पैंचायत परतिनिद्यों से सीधे बातचित करेंगे केबिनेट में फेर बदल समधी सवालों पर कहा है कि कामकाज की समिक्चा होती रहेगी अभी केबिनेट में फेर बदल की कोई संभावना नहीं है मोदी सरकार ने जार्खन सरकार की मिड़े मिल की रिपोर्ट की तारिफ की पीएम पोसान मिड़े मिल योजना की रिपोर्टिंग में जार्खन की सराना होई है देश बर के कुछ राज्यों ने स्तात्य परतिस्यत रिपोर्टिंग की है जिसमें जार्खन भी सामिल है द्वारा योजना में स्कूलों से प्राप्त विभीन परकार की रिपोर्टिंग का अकड़ा सभी राजियों को भेजा है जिसमें यह बात सामने आया है कि विभीन राजियों में जार्खन के अलावा गोवाक के रलतिरी पूरा सिक्कम उत्राखन तथा मद्य परदेश ने सत् सोग कारोबारियों तक के लिए बालू सुनिस्चित कराने का रास्ता निकाल लिया है रभीवार से ओनलाइन आवेदन के साथ ही बालू की आपूर्ति भी शुरू हो जाएगी राज के नौ जीलों में से 21 कहाटों के माध्यम से बालू की उपलबता सुनिस्चित की जा रही है बता देख खान निदेशक अमित कुमा ने बताया है कि राज सरकारिया भी सुनिस्चित कर रही है कि जिस ब्यक्ति अत्वा संस्थान ने बालू की बुकिंग कराई है उसे ही उसकी आपूर्ति हो खाना निदेशक के अनुसार पुर्व में नीगम के पास ऐसी सिकायते आ उठा ले गया था अभी कुछ जीलों में बालू घाटों का टेंडर फाइनल भी नहीं होने के कारान वहाँ परसानी बनी रहेगी आयता जलापूर्ति का काम अगले आधेस तक बंद पेजल मंत्री मिठलेस कुमार ठाकूर के ग्रिह जीला मुख्याला चाईबासा से सटे गाओं में हर घर में पाइप लाइन से पीने के पानी के आपूर्ति के लिए जानता को अभी लंबा इन्तियार करना पड़ेगा अगल बगल के लगभाग असी गाओं में पेजल पहुंचाने की योजना थी चेनाई की मेसर सिरी राम EPC प्राइबेट लिमिटेट की लापरवाई के कारानया अति महत्पुन योजना अधर में लटक गई कुजू पूल के पास खरकोई नदी के किनारे योजना के तहत बन रहे वाटर ट्रीटमेंट प्लांट का काम रोकते हुए पेजल इवं स्वक्षता अंचल कर्याला ने सिरी राम EPC को पत्र जारी किया है खोटी में 83 उजनाव का उधगाटन खोटी के विधायक निलकंट सिंग मुंडा ने सनीवार को अपनी विधायक निदी से निर्मीद 83 उजनाव का एक साथ उधगाटन किया इस उसर पर जीला परिसाद परिसर खोटी में अज़ित कारिकरम को समुदित करते विधायक ने कहा है कि जनता के असिरवाद से उन्हें खोटी छेतर के विकास का उसर लगातार मिल रहा है उन्होंने कहा कि 25 वर्ष पुर्व खोटी की स्थीती काफी खराब थी लेकिन जब से जनता ने उन्हें विधान सवा में अपना परतिनीधी बना कर बेजा तब से लगातारवा चेतर के विकास में लगे है लोगों के सहयोग से अपने विधान सवा चेतर कुटी के हर गाव और टोला को सड़क, पूल, पुलिया, सहीत, बिजली और पानी के सुविदा मुहजा कराई है दीपावली से पहले अमूल दूद की कीमते बढ़ी आम आदमी पर एक बार फिर महंगाई की मार पड़ी है, अमूल ने दूद के दामों में एक बार फिर बढ़ोतरी की है, इसे पहले भी अमूल ने 17 अगस्त को दूद के दाम बढ़ाय थे दूद के अलावा अमोल के दूसरे उत्पादों की भी कीमतों में बढ़ोतरी हुई है फूल, क्रीम, अमोल दूद के एक लिटर के पैक की कीमत एक साट रुपे की जगा अब तीर साट रुपे हो चुकी है बता दे सुबा सुबा दूद का पैकेट खरीदने पहुचने वाले अमोल के ग्राकों को इसकी बढ़ी हुई कीमतों की जनकारी मिली खतियानी महा जुटान सभा आज जैराम महतो करेंगे संबोधित जरखंडी भासा खतियानी संगर समिति के दोआरा पीपरवार छेतर के बचरा चार नमबर फूटबॉल मैदान में खतियानी महा जुटान सभा का आयोजन रभिवार को किया गया मुख्य अतिति टाइगर जैराम महतो सभा को समोधित करेंगे खतियानी महा जुटान सभा के आयोजन को लेकर आयोजन समिति के दोआरा सारी त्यारिया पूरी कर लिगाई अतितियों के बैठने के लिए स्टेज त्यार कर लिया गया है वही महिला और पूरुस के अलग-अलग बैठने की विवस्ता की गई बास की बैरिकेटिंग भी कराई गई है बता दे आयोजन समिति के अरजुन महतो ने बताया है कि इस महा जुटान में करीब 10 हर साधीक लोगों के आने की संभावना है जार्खन में डेंगू और चिकुनगुनिया के 500 से जादा मरीज मिले जार्खन में डेंगू और चिकुनगुनिया का बड़ता पर कोफ डराने लगा है स्वास विभाग के अकड़े के अनुसार अब तक इन दोन बीमारियों के 500 से जादा मरीज मिले हैं इसे लेकर विभाग ने अलट जारी किया है राज मुख्याले ने सभी जीलों के सीविल सर्जन को पत्र लीकर डेंगू चिकुनगुनिया और मलेरिया के मामले पनःया रखने और सभी सरकार्य अस्पतालों में इन बीमारियों के इलाज के लिए समुशीत बेवास्तासों ने चित कराने को कहा बता दे राजे के सबसे बड़े होस्पिटल डिम्स में फिलाल डेंगू के 15 मरीज भरती है इनका इलाज आइसोलेशन वार्ड में किया जा रहा है पारा सिख्षकों के प्रेसर से कुछ नहीं होता मंत्री अस्थाई करन की मांग पर जार्खन के पारा सिख्षकों ने एक पर फिर आंदोलन सुरू कर दिया है पारा सिख्षकों का अंदोलन सरकार पर दवाव बनाने के लिए है लेकिन सिख्षा मंत्री जगनात मतों ने साब कर दिया है कि प्रेसर से कुछ नहीं होता जो नियम है उसी के मुताविक सब काम होगा सरकार ने पराज सिस्कों के बेतन मान में एक मुत 40-50 परचत की ब्रीधी कर दिया पराज सिस्कों के अंदोलन और जारकन की सिख्चा ब्यवस्ता पर भी जगनात मतों ने कई बाते कही उन्होंने कहा है कि हमने पराज सिस्कों के हक में कई फैसले लिए 50-1000 सिस्कों की बहाली का भी रास्ता साप कर दिया उन्होंने कहा कि जल्दी सरकारी स्कूलों की ब्यवस्ता में अमोल चूल परिवर्तन देखनों को मिलेगा मैं आपको अस्वस्त करता हूँ कि कोछ दिन में या इस्थिति आएगी कि प्राइबेट स्कूल की तरह लोग सरकारी स्कूलों में भी नमांकन के लिए पैर भी कराएंगे धन्यवाद यदि आप चनल पर नहीं होते चनल के सब्सक्राइब कर बॉल का बेल एकन दबाईए